अरे लिखना दरोगा जी, अरे हमरी रपटिया हेरा गैल धनिया, अरे मेला में हेरा गैल धनिया। चेहरों पे तेज जैसे सूरज की धूप रे, बंदा निराला आया और भंगी रूप रे। और फर्स्ट सेकंड थर्ड ये बस इसे एक नंबर है, ठीक है। अ, आप लोगों ने विनर अपने दिल में मुझे बसाया, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, मेरी आंखों में एक अक्स तेरा रहे। अगर मुझे वैसे गाने नहीं मिले जो समाज में कुछ परिवर्तन नहीं ला सकता है, तो मैं वैसे गाने कभी नहीं गाऊंगा जो अश्लील हो। देखिए, एक कलाकार को जो चाहिए ना, वो कभी रुकना नहीं चाहिए किसी भी चीज़ में। अब अगर मुझे bhojpuri, तो bhojpuri से मेरी पहचान बनी है अभी सुर संग्राम के वजह से bhojpuri से मेरी पहचान बनी है, तो मैं तो चाहूँगा कि अपने bhojpuri को और ऊपर लेके जाऊं। यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, मेरी आंखों में एक अक्स तेरा रहे।
तो आपको नहीं लगता किशन की जिस प्रकार से bhojpuri में अश्लीलता पे हर हमेशा सवाल उठाता है, उस दौर में सनी लियोन को लाना कहीं ना कहीं एक विवाद का जड़ बन सकता है या अश्लीलता को बढ़ावा देने का एक जरिया बन सकता है?
सनहिया लगावल बहुत बात नहीं खे, नजरिया चुरावल बहुत बात होला।
मैं अगर पूछा जाए आपसे कि bhojpuri में आपको सबसे अच्छा कौन लगता है singer में, तो आप क्या कहेंगे? देखिए, हमारे साथ बिहार के आन बान शान और भोज-, bhojpuri कह लें या फिर सुरों के बेताज बादशाह kishanchandravanshi मौजूद है। प्यार से इन्हें लोग मलिंगा भी कहते हैं।
किशन कुमार उर्फ भोजपुरिया मलिंगा।
वो इसलिए क्योंकि इनका बाल जो है बिल्कुल मलिंगा से मिलता जुलता है। हम मलिंगा नहीं कहेंगे, हम kishanchandravanshi कहेंगे। ये begusrai ज़िले से बिलोंग करते हैं और आजकल सुर्खियों में है, सुर्खियों में रहेंगे भी क्यों नहीं। सुर संग्राम के विजेता हमारे साथ मौजूद हैं जो लगातार अपने आवाज़ से पूरे बिहार ही नहीं पूरे भारत के दिलों पर राज कर रहे हैं। किशन जी, बहुत बहुत स्वागत करेंगे आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
कैसे हैं आप?
मैं बहुत अच्छा हूँ।
आपको बता दें कि kishanchandravanshi के बारे में अगर आप जानना चाहेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। एक छोटे से घर से, एक छोटे से झुग्गी टाइप के घर से उठकर kishanchandravanshi आज ये जो सफ़र तय किए हैं ना, इसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। हम बहुत पहले से सोच रहे थे कि आपको इनसे मिलवाएं और इनकी पूरी कहानी बताएं, लेकिन समय के अभाव में हम ऐसा कर नहीं पाए। लेकिन इसको हम पूरा ज़रूर करेंगे, हम पूरा प्रयास करेंगे जल्द ही इनके घर पर जाकर उन सारी चीज़ों को आपको दिखाएंगे। हालांकि और interview के ज़रिए आप उस चीज़ों को देख चुके होंगे, लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें जो होती है ना वो बच जाती है देखने के लिए, और हमारा काम है जो बाकी चीज़ें होती है उसको हम सामने लाते हैं। किशन जी, सबसे पहले कैसा लगा कि आज आप सुर संग्राम के विजेता हैं?
बहुत अच्छा लगा, मैं सुर संग्राम का उप विजेता हूँ और बहुत खुशी हुई। एक कलाकार को जो चाहिए वो मिला वहाँ पे। एक कलाकार को एक मंच चाहिए और वो मंच सुर संग्राम की वजह से मुझे मिला।
देखिए, तब से जब मैं विजेता विजेता कर रही थी ना तो मुझे लग रहा था कि ये जरूर टोकेंगे इस बात पे, क्योंकि ये खुद को उपविजेता मानते हैं, इसलिए ये अपने आप को सेकंड विनर कह रहे हैं। लेकिन हमारे क्या, हम नहीं मानते हैं इनको कि ये उपविजेता है, इसलिए हम तब से सुर संग्राम के विजेता कह रहे थे। शायद आपको ये लग रहा होगा कि हम इसलिए उप विजेता कह रहे हैं क्योंकि हम गलती कर रहे हैं। असल में हम गलती नहीं कर रहे थे, असल में हम जानबूझकर इन्हें विजेता कह रहे थे। ये मेरा मानना है कि kishanchandravanshi सुर संग्राम के विजेता हैं और उस दिन जिस प्रकार से इन्होंने गाया, हमें नहीं लगता है कि वहाँ पे मौजूद अन्य विजेता जो हुए हैं, चाहे वो पहले हो, चाहे वो तीसरे हो, चाहे वो चौथे हो, चाहे वो पांचवें हो, सुर में इनकी टक्कर में कोई थे। ये हम खुलेआम कैमरे पे उस दिन भी बोले थे और आज भी बोलेंगे, हमें इससे फर्क नहीं पड़ता है कि इसके बाद लोगों को बुरा लगता है। आप कितने खुश हैं उस जजमेंट से?
बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि जो हमारे जज जज बैठे हुए थे वो बहुत गुणी लोग हैं, बहुत जानकार लोग हैं और उनका फैसला मुझे मान्य था। और फर्स्ट सेकंड थर्ड ये बस इसे एक नंबर है, ठीक है। अ, आप लोगों ने विनर अपने दिल में मुझे बसाया, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुँचे, आपके दिल से मैं विनर हूँ तो वो बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल, चलिए हम चाहेंगे interview आगे बढ़ाने से पहले एक प्यारा सा गाना हमारे दर्शकों के लिए हो जाए।
ज़रूर मैं एक गाना सुनाता हूँ, वो जो मैं सुर संग्राम में जाने से पहले ऑडिशन में जो 20 सेकेंड 15 सेकेंड का टाइम मिलता है उसमें मैं गाया था।
हम्म।
मैं वो गाना मैं आपको सुनाता हूँ।
बिल्कुल।
अरे लिखना दरोगा जी, अरे लिखना दरोगा जी, अरे हमरी रपटिया हेरा गइल धनिया, अरे मेला में हेरा गइल धनिया, अरे मेला में हेरा गइल धनिया, धनिया के रंग बाटे गोरी रे सुरतिया, धनिया के रंग बाटे गोरी रे सुरतिया, सबका से करे भोजपुरिये में बतिया, सबका से करे भोजपुरिये में बतिया, हमसे बिछड़ गईली, हमसे बिछड़ गईली रेला में हेरा गईल धनिया, अरे मेला में हेरा गईल धनिया।
क्या बात है, गाते तो इतना लाजवाब है कि जितनी भी तारीफ कर लूँ कम पड़ जाए। और इनकी आवाज़ में, इनके सुर में वो ताकत है। बचपन से ही आप गायकी, गायक बनना चाहते थे या गाना गाते थे या फिर बाद में चल के ये हुआ?
हम्म, मैं जब छः वर्ष छः वर्ष का था तब से मैं संगीत सीखना शुरू किया हूँ और आज लगभग 16 साल हो रहे हैं मुझे संगीत सीखते हुए और आज भी मैं सीख रहा हूँ।
तो बचपन से ही प्लानिंग था कि मुझे singer बनना है।
प्लानिंग नहीं कहेंगे इसको इसको
अब सीख रहे थे तो दिलचस्पी थी तभी तो सीख रहे थे।
बिल्कुल वो मेरे रूह में ही था।
रूह में ही था।
<laughs> बिल्कुल।
अच्छा, कभी सोचा था आपने कि सुर संग्राम में आप पार्टिसिपेट करेंगे और आप विनर बनेंगे, ऐसा कुछ?
नहीं नहीं, एक्चुअली क्या था, मैं बचपन में जब सुर संग्राम देखता था टीवी पे, बहुत छोटा था उस टाइम पे, नौ नौ दस की बात है, फर्स्ट जो सीज़न हुआ था, तो टीवी पे देखा करता था, तो बहुत अच्छा लगता था कि ऐसा प्लेटफॉर्म मैं कभी सपने में भी लगता था कि मैं ऐसा मंच पे गा रहा हूँ, सामने ऑडियंस बैठे हुए हैं, तो वो एक सपना था कि मैं वहाँ तक जाऊँ और वहाँ तक पहुँचा, बहुत अच्छा लगा।
हम्म, हम्म, हम्म। आगे क्या कुछ प्लानिंग किया है आपने? इससे आगे भी जाएंगे, बॉलीवुड लेवल पे जाएंगे या bhojpuri में ही अपना करियर बनाएंगे? क्योंकि अक्सर पाया जाता है किशन, उस दिन शायद आपके जो प्रोग्राम वो फाइनल दिन जब हो रहा था तो ये सवाल भी शायद किया गया था वहाँ पे कि किशन हम चाहेंगे, ये कल्पना दी का बोल था कि हम चाहेंगे कि आप अपने आवाज़ से bhojpuri को सजाएं, क्योंकि बहुत सारे लोग जब गाना गाने लगते हैं तो bhojpuri को छोड़कर वो बॉलीवुड में चले जाते हैं। तो आपकी क्या सोच है इसको लेकर?
देखिए, एक कलाकार को जो चाहिए ना, वो कभी रुकना नहीं चाहिए किसी भी चीज़ में। अब अगर मुझे bhojpuri, तो bhojpuri से मेरी पहचान बनी है अभी, सुर संग्राम के वजह से bhojpuri से मेरी पहचान बनी है, तो मैं तो चाहूँगा कि अपने bhojpuri को और ऊपर लेके जाऊँ। जैसा मौका मुझे मिलेगा वो, वो मैं करूँगा।
bhojpuri को हमेशा रखेंगे साथ में, या फिर ऐसा तो नहीं कि फिर आप बॉलीवुड में अगर मौका मिल जाए तो आप bhojpuri को भूल जाएंगे?
बिल्कुल, हमेशा हमेशा। नहीं नहीं नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। अ, सारे चीज़ों को साथ लेके चलूँगा मैं।
चलेंगे।
बिल्कुल।
वैसे तो आपने कह दिया कि आप उपविजेता है, हम नहीं मानते हैं, लेकिन जब आपने कह दिया है कि आप खुद को सेकंड विनर में खुश है मानते हैं, तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपको क्या लगा कि क्या आखिर उस दिन आपकी कमी रही, क्या गलती रही जिसकी वजह से आप उपविजेता बने?
हम्म। अ, जो कमी थी वो कल्पना मैम ने बता दिया था पहले ही कि मेरे सुर बिखरे थे कहीं थोड़े, तो और वही सुर बिखरने के कारण कुछ
आपको क्या लगता है आप में क्या कमी रही, आपको कुछ फील हुआ ऐसा?
फील हुआ मुझे, मैं लगा कि मेरे अंदर कमी हुई है जिसके कारण से मुझे कम नंबर मिला।
बना के बोल रहे हैं, इनके बातों से पता चला ये बना के बोल रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा बिल्कुल नहीं, बना के नहीं बोल रहा हूँ, वो आप सुन लीजिएगा लाइव में, मत सॉरी वो वीडियोस में आप सुन लीजिएगा।
हमें सिर्फ एक कमी दिखी आपको। वैसे जब हम आपसे बातचीत कर रहे हैं तो हम आपको बताना इसलिए ज़रूरी समझते हैं क्योंकि आप भोज वो आप सुर संग्राम में थे और सुर संग्राम में सबसे ज़्यादा तवज्जो bhojpuri को दिया जाता है, क्योंकि सुर संग्राम को bhojpuri से ही जोड़ा जाता है, bhojpuri का ही वो प्रोग्राम है और bhojpuri के ही सारे जजेस हैं। लेकिन आपने उस दिन हिंदी गाने का सिलेक्शन किया था।
एक्चुअली गाने का सिलेक्शन की बात है तो वो सिलेक्शन प्रोडक्शन हाउस के तरफ से होता है।
ये आप लोग खुद से सेलेक्ट नहीं करते हैं?
जी नहीं, वो गाना मेरे मेरे अ, मैंने सेलेक्ट नहीं किया था, वो गाना प्रोडक्शन हाउस की तरफ से। एक्चुअली वो bhojpuri मूवी का ही गाना है, चिंटू पांडे जी के मूवी का गाना है वो, आलोक जी का गाना है। तो वो bhojpuri मूवी का ही गाना है और इसीलिए मुझे मिला वो।
अच्छा।
जी।
चलिए, मैं चाहूँगी उस गाने को एक बार दो लाइन गुनगुना दीजिए, क्योंकि वो गाना काफ़ी बेहतरीन आपने गाया था। मुझे नहीं पता कि जजेस को क्या कमी दिखी, हालांकि हमारे पास उतनी नॉलेज भी नहीं है संगीत का, हम उन्हें उसमें पॉइंट आउट भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी सुर में अगर हमें जो लगा वहाँ पे मुझे सबसे अच्छा लगा कि आपके सुर में जो है ना वो सब में नहीं है।
जी धन्यवाद। अ, <clears throat> वो गाना था, यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, मेरी आंखों में एक अक्स तेरा रहे, यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, मेरी आंखों में एक अक्स तेरा रहे, यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, यूं बरसती रहे तेरी रहमत सदा, मेरी आंखों में एक अक्स तेरा रहे, ओ मेरे रहनुमा है यही इल्तिजा, ओ मेरे रहनुमा है यही इल्तिजा, धड़कनों में तेरा ही बसेरा रहे, यूं बरसती रहे। ये गाना
क्या बात है। अच्छा, आप सूफी वगैरह अच्छा गाते हैं, आपको इंटरेस्ट है इसी में क्या?
अ, सूफी में का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है मुझे। अ,
किसे आइडियल मानते हैं आप संगीत के क्षेत्र में?
उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब, अ, इसमें कोई हाँ, दो, वो बात नहीं है।
इसलिए <laughs> इसलिए। अच्छा, bhojpuri में अगर पूछा जाए आपसे कि bhojpuri में आपको सबसे अच्छा कौन लगता है singer में, तो आप क्या कहेंगे?
अ, मुझे लगता है और लगती हैं उसमें भी हैं, अ, कल्पना जी हैं और पवन सिंह जी हो गए, manoj tivari जी हो गए, ये लोग मुझे बहुत पसंद हैं।
हम्म। अच्छा, ये तीन लोग
और भी हैं, अ, भरत शर्मा जी हैं, ब- नाम कितना गिनाऊं, बहुत हमारे लेजेंड बैठे हुए हैं, सभी मेरे फेवरेट हैं।
सभी फेवरेट हैं।
जी जी।
चलिए, तो एक पवन सिंह का कोई गाना जो आपको सबसे अच्छा लगता हो या फिर आप अच्छे से उसे गा पाते हो, उसका गुनगुना।
अरे ऐसा कुछ नहीं है, वो ए- इकलौते पीस हैं, उनके जैसा तो खैर वही खुद गा सकते हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैंने कहा जो गाना आपको अच्छा लगता हो उनका, क्योंकि गाना तो बहुत सारा है।
हाँ, वो <clears throat> जी जी, जो मुझे अच्छा लगता, मुझे उनके बहुत सारे, बहुत कई सारे गाने हैं जो मुझे अच्छा लगता है उनके। तो उसमें से गाना था जो, अ, मैं सुर संग्राम में भी गाया था, सनहिया लगावल बहुत बात नहीं खे, सनहिया लगावल बहुत बात नहीं खे, नजरिया चुरावल बहुत बात होला, केहू के मुआवल बहुत बात नहीं खे मुआ के जियावल बहुत बात होला।
क्या बात है। अच्छा, पवन सिंह की जब बात आई तो एक बात याद आया हमें, हाल ही में उनका एक गाना रिलीज़ हुआ है, लाल चुनरिया करके कुछ है, उसमें सनी लियोन काम की है, इसके बारे में आप क्या सोच रखते हैं?
आ, ये तो अच्छी बात है। बॉलीवुड जब क्या था ना, देखिए हमारा जो bhojpuri है ना, ब, कुछ समय पहले की बात बताऊं तो बॉलीवुड में भी bhojpuri का यूज़ किया जाता था, और आज बॉलीवुड उठ के अगर bhojpuri में आ रहा है तो
नहीं तो बॉलीवुड शुरू से ही bhojpuri में आया है, चाहे वो गोविंदा हो, चाहे वो मिथुन चक्रवर्ती हो, इनफैक्ट बॉलीवुड के बादशाह कहे जाने वाले अमिताभ बच्चन भी bhojpuri में काम कर चुके हैं।
नहीं नहीं नहीं, वो वो मैं कह रहा हूँ बॉलीवुड वालों ने bhojpuri को लिया और अब बॉलीवुड bhojpuri में आया, तो ये तो बहुत अच्छी बात है।
अच्छा, तो आपको नहीं लगता किशन की जिस प्रकार से bhojpuri में अश्लीलता पे हर हमेशा सवाल उठाता है, उस दौर में सनी लियोन को लाना कहीं ना कहीं एक विवाद का जड़ बन सकता है या अश्लीलता को बढ़ावा देने का एक जरिया बन सकता है?
आ, इस पे तो मैं मैं कुछ भी टिप्पणी नहीं करूँगा, क्योंकि ये उनका व्यक्तिगत मामला था पवन सिंह जी का कि वो
नहीं, बहुत सारे और भी एक्ट्रेसेज अच्छी अच्छी थी bhojpuri है ये सॉरी बॉलीवुड में,
हाँ, जी जी, यही तो बात है, ये उनका व्यक्तिगत मामला था, तो उनको उचित लगा वो किए तो।
क्योंकि हमारे बिहार में सभ्यता और संस्कृति को सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है।
जी, ये तो है,
आप मानते हैं इस बात को कि नहीं?
बिल्कुल मानता हूँ। और कहीं ना कहीं मैं हर एक इंटरव्यूज़ में मैं ये कहता हूँ कि चाहे मुझे गाने नहीं मिले, मैं घर बैठा रहूँगा, मैं संगीत बचपन से सीख रहा हूँ, और अगर मुझे वैसे गाने नहीं मिले जो समाज में कुछ परिवर्तन नहीं ला सकता है, तो मैं वैसे गाने कभी नहीं गाऊंगा जो अश्लील हो, कभी भी नहीं गा सकता, चाहे मैं घर पे बैठा रहूँ। मैं छोटे बच्चों को संगीत सिखा लूँगा थोड़ा बहुत, बट वो चीज़ नहीं करूँगा।
चलिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और जाते जाते हमारे दर्शकों के लिए क्या कहेंगे,
ढेर सारा प्यार दें, आशीर्वाद दें, और जो भी देख रहे हैं शेयर कीजिए।
क्या कुछ नया प्रोजेक्ट आने वाला है वो भी बता दीजिए।
बहुत जल्द आप लोगों के बीच बहुत सारे गाने आने वाले हैं। अभी पांच गाने रिकॉर्ड हो चुके हैं और आगे आने वाले हैं, तो अच्छी अच्छी कंपनियां से आपको गाने सुनने को मिलेंगे मेरे।
क्या बात है, चलिए, तो ये हैं kishanchandravanshi जो लगातार सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रहे हैं अपने आवाज़ के दम पे। इनके पास कुछ नहीं है, ये सच्चाई है। आप जा सकते हैं इनके घर पे, देख सकते हैं, इनके परिवार को देख सकते हैं। और सबसे बड़ा चीज़ एक नोटिस किया हमने, इनके पिताजी की खुशी, एक इनाम के तौर पे जो इन्हें दस लाख रुपए मिले थे ना, उस पिता के चेहरे पे जो मुस्कान लाया था ना, वो दिल को छू गया। मुझे लगा कि चलो एक हुनर ने एक पिता को मुस्कान दे दिया, ये बहुत अच्छा लगा। मैंने देखा था उस वीडियो को,
बिल्कुल, मेरे पिताजी ने तो यहाँ तक कह दिया कि मेरा बाप दादा नहीं देखा दस लाख रुपया।
मैंने सुना था। और जाते जाते एक चीज़ और बता दूं कि मैं भी begusrai की हूँ और ये भी begusrai के हैं, और हमारे यहाँ का लैंग्वेज है बज्जिका, ठेठी जिसको बोलते हैं, तो ठेठी में जाते जाते पूछेंगे और सब हाल चाल ठीक है घरे पर कि नहीं?
<laughs> ठीक ठीक। <laughs> सब ठीक छै हमर।
सब ठीक है। चलिए, तो ये रहा हमारा interview, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, अगली बार फिर से लेकर आएंगे जब इनका नया गाना आएगा, नया कुछ आएगा, तब फिर से मिलवाएंगे और कोशिश करेंगे कि इनके घर को भी हम अपने प्लेटफॉर्म से आपको दिखाएं।